तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चिराग, आप देख रहे हैं technical Chirag YouTube channel. No time pass, no time waste, only best. तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको इतना सा बताने वाला हूं कि यार आपके स्पीकर का size कितना मैटर करता है। पहली बात तो ये कि जिन लोगों के दिमाग में ये डाउट है कि यार स्पीकर का size बिल्कुल भी मैटर नहीं करता है, उनका भी ये डाउट आज क्लियर करने वाला हूँ। और दोस्तों कितना मैटर करता है वो भी आज आपको इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं। तो दोस्तों सिंपल से एग्जांपल के लिए मैंने आपको फ़ोटो के अंदर दो स्पीकर दिखाए हैं, आप इनको एग्जांपल समझिए, आप बिल्कुल भी इनको रियल मत मानिए। अब इस स्पीकर के एग्जांपल से मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि यार आपको आपके स्पीकर का size कितना ज़्यादा ज़रूरी है समझना। मेरा मोटिव ये नहीं है कि आपको मतलब बारह इंच अठारह इंच दिलाने का, मेरा मोटिव ये है कि यार आपके स्पीकर का size कितना ज़रूरी है। आपके स्पीकर का size बढ़ेगा तो उसकी क्वालिटी में कुछ और बदलाव हो जाएंगे, आपके स्पीकर का size घट जाएगा तो कुछ और बदलाव हो जाएंगे। मैं इस चीज़ को आपको समझाना चाह रहा हूँ। तो दोस्तों उसके लिए आज की इस वीडियो के अंदर मैंने आपके लिए बहुत ही बढ़िया वीडियो प्लान किया है, जो कि आप अभी होपफुली देख ही रहे हो। तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर देना, चैनल बनाए हो जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों कुछ चीज़ प्रॉब्लम समझ आती है नहीं आती है, कोई भी दिक्कत है तो यार कमेंट बॉक्स आपके लिए हमेशा की तरह खुला हुआ है, बिल्कुल जाइए कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दूंगा, आपकी परेशानी को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों आज की इस बेहतरीन वीडियो को अपन स्टार्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि यार स्पीकर का size कितना ज़्यादा मैटर करता है। पहले तो अपन इसके ऊपर बात करते हैं कि यार ये मैटर करता है या नहीं करता है। तो दोस्तों सबसे सिंपल जवाब है हाँ, ये मैटर करता है। तो दोस्तों यहाँ पे सिंपल से अपन एज्यूम करते हैं कि यार एक आपके तीन इंच का ढाई सौ वोट का स्पीकर है और एक स्पीकर आपका दस इंच का ढाई सौ वोट का स्पीकर है, क्या दोनों सेम बजेंगे? बिल्कुल से साफ जवाब है कि नहीं बच सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपका जवाब आपको मिल चुका है कि यार स्पीकर का size मैटर करता है। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने बिल्कुल क्लोज एग्जांपल लिया है जो कि बारह इंच और दस इंच का होने वाला है। अब मैं आपको बताता हूँ स्पीकर का size कितना मैटर करता है, क्या वोल्टेज सेम होने पर भी स्पीकर की आवाज़ में बदलाव आएगा? तो दोस्तों बिल्कुल आएगा। बदलाव कैसे आएगा वो मैं आपको आज इस वीडियो के अंदर बता रहा हूँ। मेरी बात को एकदम ध्यान से सुनना। सबसे पहले बात करते हैं आपको स्पीकर लेते टाइम क्या क्या चीज़ ध्यान रखनी चाहिए। मैंने इस पर वीडियो बना रखी है, आपको प्रॉपर डिटेल में जानना है तो उस वीडियो पे चेक कर लेना। अभी थोड़ा बहुत मैं इस वीडियो के अंदर आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। दोस्तों आपको स्पीकर खरीदना सबसे पहले एक तो वोल्टेज जैसे आप चेक करते हैं वो करना चाहिए। स्पीकर की बिल्ड क्वालिटी के अंदर आपके कोन, पेपर, स्पाइडर, मैग्नेट वगैरह सब आ जाते हैं, वो चीज़ चेक करनी चाहिए। उसके अलावा आपको size में भी ध्यान देना है कि आपको कितने size का चाहिए, आपको वोल्टेज मेकिंग कैसे करनी है वो मैंने आपको समझा रखा है। amplifier के साथ आपको चेक करना है कि आपका वोल्टेज आपको प्रॉपर मिल रहा है नहीं, एनीवेज जो भी है सारा वो मैंने एक्सप्लेन कर रखा है। काम की बात केवल इतनी सी है कि आपको size कैसे देखना है। आपको जिस भी size के इंक्लोजर का ज़रूरत है उस size का ही स्पीकर आप खरीदोगे, ठीक है। तो दोस्तों आपको यहाँ एक चीज़ देखनी है कि यार आपका स्पीकर कितने size का है। आप अगर दस इंच का स्पीकर ले रहे हो, क्या आपको वहाँ पे बारह इंच की ज़रूरत है या नहीं है? अगर आपको बारह इंच की ज़रूरत है और आप मजबूरी में वहाँ दस इंच ले रहे हो तो दोस्तों वो भी बहुत ज़्यादा दिक्कत दे सकती है। आप ये सोचते हो कि यार बारह इंच में मेरे को ढाई सौ वोट मिल रहा है, दस इंच में मुझे ढाई सौ वोट मिल रहा है, तो क्यों ना मैं दस इंच ही ले लूँ, बारह इंच क्यों नहीं लूँ? क्योंकि दोस्तों ये बहुत बड़ी दिक्कत आपके लिए बन सकती है। क्यों बन सकती है वो मैं आपको अब समझाता हूँ। आप यहाँ पे एग्ज्यूम कीजिए दो स्पीकर दो इनक्लोजर के साथ, एक है आपके दस इंच का, एक है आपके बारह इंच का, दोनों सेम वोल्टेज के, तो कौन सा अच्छा बजेगा? तो दोस्तों अधिकतर का जवाब होगा बारह इंच अच्छा बजेगा। क्यों बजेगा वो किसी को पता नहीं, लेकिन बजेगा बारह इंच ही अच्छा। उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों अगर स्पीकर का size बढ़ता है तो दोस्तों वहाँ पे स्पीकर का कह सकते हैं मूवमेंट का एरिया भी बढ़ता है। अब वो क्या चीज़ होती है, आपका स्पीकर का size अगर दस इंच है, दस इंच से बारह इंच हुआ, यानी कुछ बड़ा, एटलीस्ट जो भी बड़ा कुछ size तो बड़ा है ना दोस्तों, वहाँ पे आपके स्पीकर का मूवमेंट एरिया भी बढ़ा, यानी कि आपका कोन थोड़ा बहुत, आप ऐसे मान लीजिए कि आपका कोन दो सेंटीमीटर ऊपर जा रहा था दस इंच के अंदर, तो वहीं वो बारह इंच के अंदर कहीं ढाई से ढाई सेंटीमीटर या फिर तीन सेंटीमीटर ऊपर जाने की एबिलिटी रखता है। तो दोस्तों वहाँ पे ऐसी सिचुएशन के अंदर आप ये कैसे बोल सकते हो कि आपको ढाई सौ वोट दस इंच और ढाई सौ वोट बारह इंच बराबर मिलेगा? नहीं मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों स्पीकर का मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। हो सकता है स्पीकर के अंदर आपको मैग्नेट बड़ी मिल जाए। अब बड़ी मैग्नेट सेम वोल्टेज लेकिन बात होती है, क्यों? क्योंकि अगर बड़ी मैग्नेट है तो वो उस वोट को अच्छे से हैंडल करेगी छोटी मैग्नेट के मुकाबले। तो दोस्तों ये चीज़ आपको थोड़ी ऊपर से निकल रही होगी, अगर आपके ऊपर से नहीं निकल रही तो कमेंट के अंदर जरूर मेरा साथ देना, ताकि मुझे भी पता चले कि यार किस लेवल की वीडियो आपको बना के बतानी चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर आपको एक चीज़ तो मैंने क्लियर की कि यार आपका स्पीकर का size मैटर करता है, कितना करता है वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया है और थोड़ा मैं आपको डिटेल में अब समझाने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर अपन बात करें स्पीकर के size की, तो दोस्तों यार स्पीकर का size बहुत ज़्यादा मैटर करता है। वोल्टेज तो मैटर करते ही हैं, लेकिन आपका स्पीकर का size उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप छोटा size ले लेते हो और अगर आपके पास सेम वोल्टेज है और अगर आप बड़ा size लेते हो और सेम वोल्टेज है तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, क्योंकि सबसे बड़ा रीज़न ही यही है कि यार स्पीकर का आप जैसे कि बात करते हैं अपन इंक्लोजर के बारे में, जैसे कि आपका स्पीकर मूवमेंट देता है, तो दोस्तों मूवमेंट क्या होता है, वो एयर का मूवमेंट करता है, यानी कि वो जो हवा है उसको फ्लो करता है, हवा को पंप करता है। अब वो हवा हवा मतलब खुले इन्वायरमेंट में तो होने नहीं वाली, स्पीकर जाएगा इंक्लोजर के अंदर। अब दोस्तों छोटा ड्राइवर है, छोटी size है तो वो कम हवा को पंप करेगा, बड़ा ड्राइवर है, बड़ा स्पीकर है तो वो ज़्यादा हवा को पंप करेगा। ज़्यादा हवा को पंप करने की वजह से आपको फ्रीक्वेंसी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। और वहीं पे अगर आप छोटा ड्राइवर यूज़ करते हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा कम फ्रीक्वेंसी देखने को मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा कम आपको एबिलिटी देखने को मिलेगी बड़े से बड़े के मुकाबले। यहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि बिल्कुल आवाज़ खत्म हो जाएगी, लेकिन हल्का फुल्का जो माइनर फ़र्क है, जो लोगों के दिमाग का कन्फ्यूज़न का मेन कारण है, वो यहाँ पे ये है। अब आपको समझ आया होगा कि यार size भी मैटर करता है, केवल आपको वोल्टेज पे ही ध्यान नहीं देना चाहिए। आपको यहाँ पे मैंने बिल्कुल अच्छे से समझाने की कोशिश की है। आपके मन में और भी कुछ डाउट है तो आप बिल्कुल क्लियर कर सकते हो। अब दोस्तों आपने इस वीडियो के ऊपर क्लिक किया है, इस वीडियो को देखा है तो आपको कहीं ना कहीं स्पीकर, वूफर, सबवूफर, ट्विटर और एम्पलीफायर्स, होम थिएटर्स, इनके बारे में जानने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट होगा। तो दोस्तों आपके इंटरेस्ट के ऊपर मैंने पूरा ये चैनल ओपन कर रखा है। इसके ऊपर आपको केवल इन ही टाइप की वीडियो मिलेगी। लाइक सबवूफर के अंदर क्या क्या डिटेल हो सकती है, सबवूफर कितने टाइप के होते हैं, सबवूफर के अंदर क्या मतलब मेन एबिलिटी होती है, वूफर क्या होता है। अब आपका कन्फ्यूजन यही हो गया होगा कि यार भाई सबवूफर वूफर तो एक ही होता है। तो दोस्तों नहीं होता है, आप बिल्कुल चैनल पे जाके चेक कीजिए मेरे, आपको पता चलेगा कि यार सबवूफर और वूफर में दिन रात का अंतर है। अब मैं आपको यहाँ पे ये बोल दूँ कि यार एक स्पीकर नाम की चीज़ और अलग होती है इनसे। अब अगर मैं ये बोल दूँ कि यार स्पीकर बिल्कुल अलग होता है, सबवूफर बिल्कुल अलग होता है और वूफर बिल्कुल अलग होता है, तो आपका दिमाग का बिल्कुल यहाँ पे कह सकते हैं कि मीटर डाउन हो गया होगा। लेकिन ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अलग होती है। मैंने इनको बहुत ही बेहतरीन तरीके से मेरे चैनल के ऊपर समझा रखा है, आप बिल्कुल जाके चेक कीजिए, आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे नॉलेज मिलेगा। और ऐसा ही नॉलेज मैं हमेशा आपके लिए लेके आता रहता हूँ। दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर से बताना, चैनल में सब्सक्राइब कर लेना। ऐसी मैं किसी और वीडियो के अंदर आपको मिलने वाला हूँ। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक के बारे में।